महाराष्ट्र की राजनीति में तूफान, उद्धव ठाकरे को जबरदस्त झटका, एकनाथ शिंदे ने फिर किया खेला, शाह की रणनीति से उड़े विपक्ष के होश। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी। 2024 लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद महाराष्ट्र की राजनीति में फिर तूफान के आसार नजर आने लगे हैं। पीएम मोदी के शपथ ग्रहण के फौरन बाद राज्य की राजनीति में इस बार भी एकनाथ शिंदे बड़ा खेला कर सकते हैं। शिवसेना ने 8 जून यानी शनिवार को दावा किया कि शिवसेना यूबीटी यानी उद्धव गुट के दो नए नवेले सांसद मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के संपर्क में हैं। मीडिया से बात करते हुए शिवसेना प्रवक्ता नरेश महस्के ने दल बदल रोधी कानून का हवाला देते हुए दोनों लोकसभा सदस्यों का नाम बताने से इनकार कर दिया, लेकिन साथ ही ये भी कहा कि चार अन्य सांसद भी जल्द ही इन दोनों के साथ मिलकर शिंदे के नेतृत्व वाली पार्टी में शामिल हो जाएंगे। ठाणे से नवनिर्वाचित सांसद महस्के ने कहा, जिस तरह से उद्धव ठाकरे ने एक विशेष समुदाय से वोट मांगे हैं, उससे लोकसभा के दोनों सदस्य नाखुश हैं। उद्धव ठाकरे की शिवसेना के दो नवनिर्वाचित सांसद संपर्क में हैं और चार अन्य सांसद उनके साथ जुड़ेंगे और मनोनीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का समर्थन करेंगे। नरेश महस्के के बयान को शिवसेना नेता संजय राउत के बयान के पलटवार के रूप में देखा जा रहा है। दरअसल संजय राउत ने दावा किया था कि शिंदे गुट के कुछ विधायक और सांसद उद्धव ठाकरे के साथ फिर से जुड़ना चाहते हैं। एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली शिवसेना ने राज्य की सात लोकसभा सीटें जीती हैं, जबकि ठाकरे गुट ने नौ सीटों पर विजय हासिल की है। वैसे शिवसेना यूबीटी के नेता उद्धव ठाकरे को लेकर भी चर्चाएं चल रही थी। उनके बारे में कहा जा रहा था कि वो एनडीए के संपर्क में हैं, इसलिए वो इंडी गठबंधन की मीटिंग में शामिल नहीं हुए। दरअसल इंडी गठबंधन के कुछ साथी सरकार बनाने के लिए दावा पेश करने के हक में थे। इसमें सबसे बड़ा नाम शिवसेना उद्धव गुट के नेता उद्धव ठाकरे का ही है। ठाकरे ने बुधवार पांच जून को इंडी गठबंधन की बैठक से पहले ही कहा था कि हमें सरकार बनाने का दावा पेश करना चाहिए, क्योंकि पूर्व में पीएम नरेंद्र मोदी ने टीडीपी नेता एन चंद्रबाबू नायडू और जेडीयू के नेता नीतीश कुमार के साथ ठीक नहीं किया है। हालांकि बयान देने के बाद ठाकरे इंडिया ब्लॉक की बैठक में भी नहीं आए थे। उनकी जगह संजय राउत ने बैठक में हिस्सा लिया, जबकि खड़गे ने बैठक के बाद साफ कर दिया कि इंडिया अलायंस सरकार बनाने का दावा पेश नहीं करेगा, जिसके बाद से उद्धव और ज्यादा नाराज हो गए थे और उनके एनडीए के साथ जाने की अटकलें लगाई जा रही थी। दरअसल दो सौ चौंतीस सीटों पर अटके इंडिया ब्लॉक को बहुमत के लिए कम से कम अड़तीस सांसदों के समर्थन की जरूरत है। मौजूदा वक्त में एनडीए के साझेदार टीडीपी और जेडीयू के आने के बाद भी इनके पास बहुमत नहीं आएगा। टीडीपी के सोलह और जेडीयू के बारह सांसद हैं। इन दोनों के आ जाने के बावजूद भी इंडी गठबंधन को दस और सांसदों की जरूरत पड़ेगी। यही वजह है कि इंडी गठबंधन के सबसे बड़े दल कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने इशारों ही इशारों में कहा कि हमें अभी इंतजार करना होगा।
सबसे पहले तो नायडू और नीतीश को पाला बदलना होगा, उसके बाद ही आगे कोई संभावना बनेगी। यही कारण है कि खड़गे ने इंडिया ब्लॉक की तरफ से जारी बयान में कहा कि देश की जनता ने बीजेपी और मोदी को तगड़ा झटका दिया है। उन्होंने आगे कहा कि हम उचित समय पर उचित कदम उठाएंगे। उनका इशारा साफ था कि इंडी गठबंधन अभी फिलहाल सरकार बनाने का दावा पेश नहीं करेगा, विपक्ष में बैठेगा, लेकिन उसकी नजर बनी रहेगी। अगर एनडीए के भीतर कोई खटपट होती है तो इंडिया गठबंधन उस मौके को लपकने से पीछे भी नहीं हटेगा। एनडीए की अगली सरकार में दो नेता नायडू और नीतीश सबसे ताकतवर बनकर उभरे हैं। इधर अमित शाह ने नायडू और नीतीश का भी तोड़ निकाल लिया है। अमित शाह ने पहले ही उद्धव के लिए एनडीए के दरवाजे खोल दिए और इसके अलावा और भी कई छोटे दलों को भी साथ लाने की तैयारी जो है वो की जा रही है। यानी इंडी गठबंधन से पहले ही बीजेपी बहुमत का आंकड़ा अकेले अपने दम पर पूरा करने के मिशन में जुटी है। खबरें तो यहां तक की हैं कि जल्द ही बीजेपी छोटे दलों को अपने साथ विलय करके दो सौ बहत्तर का जादुई आंकड़ा पार कर लेगी। उसके बाद से नायडू और नीतीश की बैसाखियों तक की जरूरत नहीं पड़ेगी। इधर जेपी नड्डा और अमित शाह लगातार छोटे दलों के साथ संपर्क बनाए हुए हैं। वहीं अब उद्धव गुट के सांसद ही बीजेपी में शामिल होकर मोदी को मजबूत कर सकते हैं। वैसे भी लोकसभा चुनाव के नतीजों के बाद बीजेपी वाला एनडीए अपनी सरकार बनाने जा रहा है। नरेंद्र मोदी एक बार फिर प्रधानमंत्री के तौर पर 9 जून को शपथ ले रहे हैं और इस शपथ समारोह से पहले 6 जून को बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा के घर पर भी एक बैठक हुई थी। इस बैठक में बीजेपी के वरिष्ठ नेता अमित शाह से लेकर राजनाथ सिंह और तमाम बड़े नेता मौजूद रहे, जिससे साफ है कि बीजेपी एक खास मिशन पर काम कर रही है और बीजेपी की सहयोगी पार्टी जेडीयू के नेताओं ने भी पार्टी अध्यक्ष नीतीश कुमार के साथ विचार विमर्श किया। हालांकि अब तक क्षेत्रीय पार्टियों ने किसी भी तरह की कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। सूत्रों के अनुसार क्षेत्रीय पार्टियां केंद्रीय यहाँ पर केंद्र सरकार यानी एनडीए सरकार में अहम मंत्री पद की मांग जरूर कर रही थी, लेकिन एनडीए गठबंधन में 19 सांसदों के साथ तेलुगु देशम पार्टी के साथ सबसे बड़ी पार्टी और 12 सांसदों के साथ जनता दल दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है। बीजेपी के नेतृत्व वाली नई सरकार फिलहाल इन दोनों पार्टियों पर निर्भर जरूर है, लेकिन यहाँ पर इनको भी साथ लेकर चला जाएगा। आपको बता दें कि देश की 543 लोकसभा सीटों पर बीजेपी नीत एनडीए ने दो सौ बानवे सीटों पर और इंडी गठबंधन ने 234 सीटों पर जीत हासिल की। एनडीए की इस जीत के साथ नरेंद्र मोदी 9 जून को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने जा रहे हैं। हालांकि इन अटकलों के बीच 7 जून को कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं से उद्धव ठाकरे ने भी मुलाकात की। उद्धव ठाकरे ने अपने मातोश्री बंगले पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात की और इस मुलाकात के दौरान कांग्रेस की जो नवनिर्वाचित सांसद हैं वर्षा गायकवाड़ समेत कई बड़े नेता मौजूद थे। ये मुलाकात बहुत ही आत्मीय रही, जिसमें सभी हंसते मुस्कुराते नजर आए। उन्होंने गुरुवार को ही टीएमसी नेता डेरेक ओब्रायन और अभिषेक बनर्जी से भी मुलाकात की थी।
इंडी गठबंधन की बैठक से दूर रहे थे उद्धव ठाकरे। चुनाव नतीजों के बाद इंडी गठबंधन की बैठक बुलाई गई थी, जिसमें उद्धव ठाकरे नहीं पहुंचे थे, लेकिन शिवसेना यूबीटी की तरफ से संजय राउत ने इसमें हिस्सा लिया था, जिसके बाद से ऐसी अटकलें चलने लगी थी कि वो एनडीए में जा सकते हैं। लेकिन सात जून को उद्धव ने कांग्रेस नेताओं के साथ अपनी इस मुलाकात से अटकलों पर विराम लगा दिया। ये सिर्फ अटकलें हैं। महाराष्ट्र में उद्धव ठाकरे की पार्टी ने नौ सीटें जीती हैं, जबकि कांग्रेस ने इस बार भी अच्छा प्रदर्शन करते हुए तेरह सीटें अपने नाम की हैं। सांगली सीट पर हार से नाराज थे उद्धव ठाकरे। दरअसल शिवसेना यूबीटी के प्रत्याशी चंद्रहार पाटिल सांगली सीट पर चुनाव हार गए। चर्चा शुरू हो गई कि उद्धव इस बात को लेकर कांग्रेस से खासे नाराज हैं। यहाँ निर्दलीय विशाल पाटिल ने चुनाव जीता है। ऐसा दावा किया जा रहा था कि कांग्रेस ने विशाल पाटिल को सपोर्ट किया था। वो पूर्व सीएम वसंत दादा पाटिल के पोते हैं। महाविकास आघाड़ी गठबंधन में शिवसेना यूबीटी ने सबसे ज्यादा सीटों पर चुनाव भले ही लड़ा हो, लेकिन वो कांग्रेस से भी कम सीटें ही जीत पाई है, जबकि पिछले चुनाव में अविभाजित शिवसेना ने अट्ठारह सीटें जीती थी। उद्धव की नाराजगी की खबरें तो चुनाव नतीजों के बाद से ही सामने आ रही हैं। इधर शिंदे ने फिर से उद्धव को तगड़ा झटका देने का भी प्लान तैयार कर लिया है। वो पहले भी उद्धव के पैरों के नीचे से जमीन खींच चुके हैं। मई 2022 में उन्होंने पार्टी से बगावत करके बीजेपी के साथ महाराष्ट्र में सरकार बनाई और खुद सीएम बने। एकनाथ शिंदे की बगावत की वजह से ही उद्धव ठाकरे को सीएम पद से हाथ धोना पड़ा था, उन्हें इस्तीफा देना पड़ा और राज्य से महाविकास आघाड़ी की सरकार गिर गई थी। अब एक बार फिर एकनाथ शिंदे बड़ा खेल करने की फिराक में हैं। अगर उद्धव एनडीए में शामिल नहीं होते हैं तो एकनाथ शिंदे उनके सांसदों को ही एनडीए में शामिल कर सकते हैं। शिंदे गुट के प्रवक्ता ने भी इसका दावा किया है। उनका साफ कहना है कि दो सांसद एकनाथ शिंदे के टच में हैं, चार और सांसद यहां पर आ सकते हैं, यानी महाराष्ट्र में फिर से खेला होने जा रहा है। इधर बीजेपी के चाणक्य पहले ही ऐसी बिसात बिछा चुके हैं कि बीजेपी अपने बलबूते पर दो सौ बहत्तर का आंकड़ा छू ले, जिससे उसे सहयोगियों की जरूरत ही ना पड़े, क्योंकि तीसरे कार्यकाल में पीएम मोदी को कुछ बड़े और कड़क फैसले लेने हैं, जिसके लिए बहुमत का आंकड़ा दो सौ बहत्तर छूना जरूरी है। इधर मोदी के शपथ ग्रहण को लेकर एनडीए गठबंधन में शामिल नेता जगह-जगह पोस्टर लगवा रहे हैं। शिवसेना यूबीटी के नेता उद्धव ठाकरे के घर मातोश्री से सटे हाईवे पर भी पोस्टर लगाए गए हैं। इन पोस्टर्स में लिखा है, फिर एक बार मोदी सरकार, राज तिलक की करो तैयारी, एक अकेला सब पर भारी। किसने लगाए हैं पोस्टर? बताया जा रहा है कि पोस्टर मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की पार्टी की तरफ से लगाए गए हैं। जानकारी के मुताबिक शिंदे गुट के विभाग प्रमुख कुणाल सरमलकर ने मातोश्री के बाहर ये पोस्टर लगाए। दरअसल कुछ दिन पहले मातोश्री के बाहर बीजेपी नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री नवनिर्वाचित सांसद नारायण राणे का भी पोस्टर लगाया गया था। पोस्टर में उन्हें कोंकण का किंग बताया गया था। महाराष्ट्र में किसे कितनी सीट? शिवसेना ने Mahayuti के साथ मिलकर पहली बार लोकसभा चुनाव लड़ा है। Mahayuti को राज्य में सत्रह सीटों पर जीत मिली है, जबकि उद्धव ठाकरे की शिवसेना यूबीटी, शरद पवार के नेतृत्व वाली एनसीपी और कांग्रेस के गठबंधन वाली महाविकास अघाड़ी को इकतीस सीटें मिली हैं। शिंदे ने एनडीए को सरकार बनाने के लिए अपना समर्थन पत्र भी दिया है। दरअसल महाराष्ट्र में इस साल विधानसभा चुनाव भी होने वाले हैं। ऐसे में दिल्ली से लेकर मुंबई तक बैठकों का दौर जारी है। चुनावी नतीजों के बाद हर एक राजनीतिक पार्टी आगे की रणनीति पर काम कर रही है।
Lok Sabha में महाराष्ट्र में अच्छे प्रदर्शन के बाद कांग्रेस में भी काफी जोश है। वहीं एनडीए को अनुमान के मुताबिक जीत नहीं मिली है। सभी राजनीतिक पार्टियां विधानसभा चुनावों में बेहतर प्रदर्शन का दावा कर रही हैं। अब देखना होगा कि शिंदे की रणनीति कैसे उद्धव की रणनीति पर भारी पड़ती है। स्पेशल स्टोरी में फिलहाल इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और capital TV को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।